बहुत ही भयानक चप्टर लोगबा कहते हैं इसको और उनका कहना गलत नहीं है क्योंकि इस चप्टर के अंदर बहुत सारे कॉंसेट्स मेकेनिक्स के जो मेकेनिक्स में समझ में नहीं आये थे वो एपलाई होते हैं और यह अपने आप में इसकी अलग कहानी है दूसरी सबसे बड़ी बात यह बहुत ही विशाल चप्टर है वहिया इसमें जब तुम गोते लगाओगे तो दूसरा किनारा आर पार नहीं मिलता है तो दो बड़े बड़े चैलेंजेसे एक तो इसमें मेकेनिक्स का एप्लिकेशन है मेकेनिक्स के अंदर फोर्स एनरजी और डिस्प्ले ही नहीं थे इतना बड़ा होने के बाउजूत यान्य रोटेशन से भी लोगवाग इसको बड़ा कहते हैं इससे एक या दो कोशन उटके आया है लेकिन पिछले दो सालों में दो दो कोशन इस चैप्टर से उटके आ रहे हैं और हर वार एक नए टॉपिक से कोशन आ रहा है क्योंकि बड़ा है इतना बड़ा चैप्टर खता मी नहीं होने टॉपिक इनके तो इनने एक से दो दो डालना चालों कर दिये तो हम क्या करें जो बच्चे इस पर एक्जाम देंगे वो क्या करें छोड़के आ जाएंगे इसको बच्चो कोई भी चैप्टर पूरी तरह से चोड़ के नहीं आया जाता है हर आदमी को अपनी अपनी capability के साब से काम करना होता है अब imagine करो जो बच्चा already class में बहुत अच्छा कर रहा है जिसको rotation पूरी physics बहुत अच्छे से आती है उसको मैं recommend करूंगा कि इसको भी अच्छे से कर लो complete करो इसको लेकिन जिस बच्चे को स पूरी तरह से सही नहीं होगा और को यह कहें कि छोड़ना है तो वो भी पूरी तरह से सही नहीं होगा यह दवाई हर आदमी की अलग है जो जिस लेवल पर है उसको उस लेवल पर अपना best perform करना चाहिए ताकि वह अगला लेवल जल्दी अचीव करे right but most of the time हम लोग देखत कि आफ जो serious students है वो 400-400 तक पहुंच जाते हैं इन बच्चों के 100-500 अगर एक्स्टा बढ़ जाए तो अफकोर्स सबके तो नहीं बढ़ सकते क्योंकि लिमिटेट सीट सें फिर कटा वर उपर ची लिए यह लेकिन कि we are just giving a platform, we are just giving a method to score high especially उन बच्चों जिनकी एक on and average preparation है तो उन बच्चों के हिसाब से फ्लूइड चेप्टर को छोड़ करके आधा जाना है और आधा नहीं जाना है मतलब इस फ्लूइड चेप्टर के अंदर कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज है वो जरूर करके जानी है उनसे related questions करके जाने है तो आप देखेंगे कि एक्जाम में इस चेप्टर से अगर question आए नहीं है तो आईए स्टार्ट करते हैं जैसा मैंने का हर चेप्टर को दो तीन छोटी छोटे पार्ट में डिवाइड करना ज़रूरी होता है रिविजन के point of view से तो वैसे यहां पे भी मैं इस चेप्टर को कहने को बहुत बढ़ा है लेकिन अभी जब मैं आपके सामने इसक इसमें मैं नहीं चाहता कि बहुत ज़्यादा एक एवरेज बच्चा बहुत ज़्यादा टाइम दे और इसमें मैं यह भी नहीं चाहता कि बिल्कुल इसको छोड़के चले जाए क्योंकि दो कोश्यन ओने अवरेज आ रहे हैं so that's why I needed to explain this thing तो आईए स्टार्ट करते हैं इस वो प्रेशर वैरियेशन है प्रेशर किस तरह से वैरी करता है एक कंटेनर के अंदर जिसमें पास्कल स्लाव भी आ जाता है जिसमें हाइट के कानड़ प्रेशर का चेंज भी आ जाता है जिसमें एक एक रोटेटिंग वाला कॉंसेप्ट भी अगर एड़ कर देंगे तो उस से बंडॉली इक्वेशन सीधा देखो मैं बनॉली पे आ गया बीच में बिल्कुल भी आपका टाइम वीच नहीं किया सबसे इंपोर्टेंट फिर नेक्स पार्ट ही बनॉली है बनॉली इक्वेशन बनॉली इक्वेशन प्लस इक्वेशन ऑफ कांटिनुटी कॉंटी निटी तो बनोली एक्वेशन सेकंड पार्ट है इस बनोली एक्वेशन के अंदर यह आप दो चीजे पढ़ते हो कि सेम लेवल पर भी प्रेशर का वेरेशन हो सकता है अगर लिक्विड फ्लो कर रहा है लिक्विड का फ्लो स्ट्रीम लाइन फ्लो सब कुछ इसके अं प्रदस से जो दो इस पेशल अप्लिकेशन जिसे आपको एक्वावना सबसे जादा वो करेंगे उनके रिजल्ट और उनका रिलेशन एक तो होगा वैंचुरी मीटर और दूसरा आपको होगा इफ्लक्स इफ्लक्स में आप देखेंगे जातर आप देखते हैं कि कई सारे ट करतने के बजाए इसके पीछे कर जो कंसर्ट ऑली और कON्टीणी इन से फर ये डुनु रिलेशन्स को एक और देख लो और इसके बाद उनके रिजल्ट को एक पेज में लिख लो पेज में लिखे कि लिए अपने अपीच में सटलत्य तो पहले वाले पार्ट में आपने दे excess pressure, insobe bubble and surface energy, पूरा का पूरा सर्फेस टेंशन का कॉंसेप्ट यही तो है, अगर मैं कॉश्चन के पॉइंट आफ इसे कहूं, तो एक्सेस प्रेशर पे कॉश्चन आते हैं, आफ इसे कहा हैं, तो पूरा सर्फेस टेंशन के आगे पीछे गोगता है, उसके जो कॉश्चन से हैं, थर्ड बाट, एंड फूर्थ इस, स्टोक्स लॉव, एंड टर्मिनल स्पीड, स्पीड, तो बेसिकली यह चार चीजे हैं, आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल सिंपल है, यह आपका विस्कॉसिटी वाले कॉंसेप्ट को यह आपके कवर करेगा, विस्कॉसिटी को मैं डिफाइन करने ज जाओं तो फिर से वही राम का आनी, अरे भीया सीधा तुम एक बर पढ़ चुके हो, इस टोक्स लॉव पर ध्यान दो क्या है, इसके एक्स्प्रेशन में रिक एक्टम का मीनिंग क्या है, और इससे बनने वाले टर्मिनल स्पीड का रेजल्ट किया, और इससे बनने वाले क प्रेशन होने के समय होना काम है क्योंके तुम्हार पास समय नहीं है बेटा, इस इतनी बड़ी चीज को समय नहीं के लिए, है बहुत बड़ी चीज़ा है, अब पहले इन चार चीज़ों को कहीजे, बाकी चीज़े आपकी पूरी हो जाती है, समय बसता है, you are free to do anything, but these are the four most important topics of mechanical properties of fluids, let us start with pressure variation, pressure variation, तो दो थी चीज़े, आपको पता है, सबसे पहले पासकल स्लो, क्या होता है, पासकल स्लो, तो pressure at the same, at same height, in same liquid, of in a closed, in a container remains same, यहने, पासकल लोन यह बता था, कि same height पे same pressure होता है, same height पे pressure same होता है, right, simple सा यह था, प्रेशर के जो डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स हैं, पासकल, एड्मास्टिक प्रेशर, 76 cm of Hg, I think you already know those things, हम उस पे नहीं जा रहे हैं, हम प्रेशर के वेरिशन पे जा रहे हैं, प्रेशर क्रेट क्यों होता है, देखो, लिक्विट के जो मॉलिक्यूल्स है तो उनके वेरिशन से वो मॉलिक्यूल उस अब्जेक से बार बार टकराएंगे, और यह एक नहीं, सारे मॉलिक्यूल टकराएंगे भाड़ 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 तो उनके कोलिजन के कारण एक force create होता है, उसको thrust force बोलता है, जो कि वो liquid लगाता है, या liquid के molecule लगाता है, इसलिए आपे force की direction determine करना सही नहीं है, क्योंकि वो तो अलग हो जाएगी, जैसा डालो के surface, अगर rectangle डाल दिया, square डाल दिया, cube डाल दिया, हर एक के surface की direction अलगे, है, so instead of that we determine force upon area, that is intensity of force, so pressure tells you the intensity of the force and the area gives you the direction of the force, so pressure into area gives you total force exerted by the liquid, तो pressure is nothing but the thrust force exerted by a liquid per unit area, that is the intensity of force due to the collision of the molecules of the liquid, simple है, कुछ भी नहीं, अब उसी pressure के variation को देख रहे हैं कि जैसे हम नीचे जाते हैं, वो molecule के collide करने की जो tendency है, जो force है, वो बढ़ता जाता है, दूसरा, variation due to gravity, याने अगर आप किसी liquid के अंदर, जैसे आप जानते ही हैं, ये open to atmosphere, atmospheric pressure को मैं पी नॉट लिख रहा हूँ, let's say, ये जो height है, वो small h है, density rho है, and this is atmospheric pressure, तो आपको पता है कि जैसे जैसे हम लोग liquid के नीचे जाते हैं, pressure बढ़ता जाता है, तो bottom point में पहुचने के बाद, यहाँ पे P at B will be equal to P not plus rho g h, आपको ये already पता है ये formula, कि जब हम नीचे जाते हैं, तो pressure बढ़ेगा, उपर जाएंगे तो pressure घटेगा, scalar quantity है, बिल्कुल भी tension लेने के जोड़ोता नहीं है, आप कभी-कभी इसको ऐसे भी देख सकते हैं, delta will be plus minus rho g h, plus minus इसलिए लगाया, कि अगर मैं उपर आओंगा तो pressure घटाना है, नीचे जाओंगा तो pressure कम करना है, अच्छा, हवा के अंदर pressure हर जगे same मना जाता है, हवा के अंदर density हवा की 0 होती है, तो rho 0 हो जाता है यहर के अंदर, तो height का difference होने के बावजूद भी pressure हर जगे same रहता, यानि यहाँ पर pressure हवा में, यहाँ पर हवा में किसी भी दो point पर pressure same मना जाता है, uniform मना जाता है क्योंकि हवा की density लगबग negligible है, बहुत 0 होती है, तो variation होता है बट negligible होता है, तो अगर यह container जिसमें ऐसे पानी बराता है, यह अगर accelerate कर जाए, तो container अगर यह accelerate कर गया, तो आप देख सकते हैं, यह जो पानी का shape यह change हो जाता है, अपने feel भी किया होगा, देखा भी होगा movies के अंदर कही जगे, यह पानी के जो shape है, यह ऐसा टेड़ा सा हो जाता है, यह angle theta से tilt हो जाता है, तो वो इसलिए हो जाता है, आप देखें यह ध्यान से, कि यहाँ पर अगर मैं 2-3 point बनाओ, let's say this is point A, this is point B, this is point C, यह तीनो point हावा के contact में, right, तो इन तीनो point का जो pressure होगा, PA will be equal to PB, will be equal to PC, that is equal to P0, तो जब भी container accelate करता है horizontally, horizontally का है मैंने देखो, तो horizontal accelation से, पानी में भी same height पे, same pressure नहीं रहता, same height से मतलब है, कि अगर मैं आप से पूछू, यह C के आगे यह वाला जो point है, let me call this point D, तो कहने का तो C और D same height पे है, but pressure at D is not equal to pressure at C, why, because there is an acceleration, तो वो जो Pascal's law है, वो valid नहीं रहेगा यहाँ पे, क्योंकि उसकी condition wallet हो गई, वो यह थी कि container रुका हुआ होना चाहिए, liquid flow नहीं करना चाहिए, liquid accelate भी नहीं करना चाहिए, यहाँ पे यह liquid container के साथ accelate कर गया है, तो आप same height पे pressure same नहीं होगा, ठीक है, तो कैसे लिखा जाए, कैसे किया जाए, तो simple है बच्चो, simple अगर आप देखेंगे, यहाँ पे मैं D का pressure उपर से नीचे करके भी लिख सकता हूँ, तो यह हो जाएगा, P at D will be equal to P at A, plus pressure at A, plus rho g into, let's say यह अगर height h है, so rho g into h, साथ ही साथ में बच्चो, एक और expression आएगा, P at D, D पे pressure, मैं C वाले point से भी लिख सकता हूँ, बच्चो, D पे pressure मैं C वाले point से भी लिख सकता हूँ, let's say अगर यह distance L है, यहाँ से यहाँ तक की, container की जो width थे वो L है, तो मैं सीधा लिखूंगा देखो, P at C plus rho, G की जगे अब लिख दूँगा acceleration, H की जगे दिख दूँगा length, तो हमेशा अगर acceleration आगे हो रहा है, तो पीछे की तरफ pressure जादा होगा opposite direction, और gravity में नीचे की तरफ pressure जादा होगा, तो यह चीज़ यहाँ अखनी है, यहाँ से रादर आप relate भी कर लोगे, rho A L will be equal to rho G H, rho से rho कट गया, तो A by G, A by G will be equal to H by L will be equal to tan theta, यह भी एक दिखल रटने वाला है, याने यह जो एंगल आपने calculate किया, यह theta, यह theta भी सेम है, यह theta भी सेम है, तो आप देख सकते हैं, this is H and this is L, so tan theta will be equal to H by L, tan theta will be perpendicular upon B, simple, I hope आपको दिख रहा है, A by G, तो यह जो tan theta, यह जो angle subtend कर रहा है, वो किस पर डिपंट कर रहा है, acceleration पर डिपंट कर रहा है, इसको surface का angle भी कहते है, है, it is the angle of surface, free surface, inclination of free surface, sorry, I hope it's clear, तो simple है न, rho g h, rho al, pressure का variation, तो अभी तक मैंने आपको दो चीज़े बताई, pressure का variation due to height होता है, plus minus rho g h, plus minus इसलिए लगा रहा है, हाइट उपर जा रहे है, तो घटे की, नीचे आए कि तो pressure बढ़ेगा, वैसे ही horizontal direction of plus minus rho al, तो यहाँ पर लिखोगे, pressure increases in going down the liquid, और यहाँ पर, sorry, pressure decreases नहीं, यह pressure increases है, और यहाँ पर pressure increases in going, opposite to acceleration, acceleration के opposite direction जाने पर प्रेशन इंक्रीज करता है, simple है बच्चों, बिल्कुल ही मुश्किल नहीं है, अब इसे से related, जो 4th point आपका हो जाएगा, वे डेल्टा पी, due to rotation, यह भी एक अच्छा कोश्चन है, नसी आटी के अंदर इसके उपर कुछ कुछ चीज़ें गीव है, इसलिए मैं आपको यह करा रहा हूँ, आ सकता है, यह सीधा सिर्फ डारेट लिए कोश्चन भी आ सकता है, तो इसवार हमने इसलिंडर को रग दिया होरिजॉंटल, इसके अंदर पानी बर दिया, यह दोनों इसके एंड जहां पर एक लोस्ट है, और इसलिंडर को रोटेट करना चालो कर दिया लाइक दिस, विट एंगलर स्पीड होने गा, लेट से दिसस पॉइंट, दिसस पॉइंट टू और जुसकी लेंथ है वो है एल, इस रोटेटिंग सिलिंडर, तो अब हम से पूछ रहा है कि यहां पे बताओ, वाट इस दप्रेशर डिफेंस, पहली बताओ तो प्रेशर कहां पे जादा होगा, वेर विल बीप्रेशर हाई, इस हाई, और सेकेंड फाइंड प्रेशर डिफेंस एक्रॉस दी एंड्स तो जस्ट अभी हमने देखा बच्चो एक्सलेशन की अपोसिट डिरेक्शन प्रेशर बढ़ता है, अब यहाँ पे एक्सलेशन कौन सा है, तो जब यह बोटी रोटेट करती है, तो आपको पता है, यहाँ पे हर पॉइंट का जो एक्सलेशन है, वो होता है, उमेगा सेंट्रिपिटल एक्सलेशन होगा, एक्सलेशन की अपोसिट डिरेक्शन में प्रेशर जादा होता है, यहाने acceleration की direction है towards center तो उसके opposite यहाने centrifugal यहाने outward direction की तरफ प्रेशर जादा यहाने 2 पर प्रेशर जादा होगा और 1 पर प्रेशर कम होगा तो यहां से सीधा आपका first part का answer आ गया pressure at 2 will be greater than pressure at 2 यह आपको यह रटना भी है हमेशा center का pressure सबसे कम होता है चीजें center से दूर भागती है इसलिए washing machine जो आप पानी डालते हो तो बीच में गड़ा बनता है और यह पानी पीछे की तरफ उपर चड़ता है रीजन यही center पे सबसे कम pressure होता है तो यहां पे का नहीं center यह मतलब यह circle का center center यह नहीं यह जिस circular motion में कर रहा ना यह यह center याने axis की बात चल रही है यहां पे सबसे low pressure होगा और इससे जैसे से दूर जाओगे pressure बढ़ता रहेगा दूसरी बात बच्चों अगर मुझे pressure difference लिखना है तो वो तो अभी हमने पढ़ा rho a into l यहां पे सीधा एकर मैं acceleration की value omega square r डाल दूँँ तो मेरा answer आ जाएगा बट प्रॉलों हो यह बच्चो पिछले वाले question में हमने acceleration constant माना था लेकिन यहां पे जो acceleration है वो देखो आर पर depend कर रहा है variable है यहांने अलग-अलग-अलग radius पर अलग-अलग acceleration है तो फिर इस चीज़ से directly काम नहीं चलेगा इसको differential form में लिखना पढ़ेगा यह बज़ जाएगा dp will be equal to rho A into L की जगे आप लिख सकते हैं इसको DL खतम होगे कानी अब डाल दो यहां पे A की value तो dp will be equal to rho acceleration के लिख होगे omega square r r लिखने के वज़ए मैं small l के terms पर लिख देता हूं इस point पर जो acceleration है a that is omega square l where l is the distance from the axis so omega square l times dl is equal to your dp integrate कर दीजे integrate कर दीजे from p1 से p2 और यहां पे देखिए कहां से कहां तक 0 से लेकर के capital L तक 0 से लेकर के capital L तक तो एक formula आ जाएगा वैसे तो आपको उसे rate नहीं बट एक वर मैंने करके बता दिये था कि अब आपको याद भी रहे और मुश्किल भी नहीं है तो यहांसे जब आप डिल्टा पी लिखोगे वो dp बन जाएगा डिल्टा भी p1-p2 विल भी रो ओमेगा स्कॉर देखो ओमेगा और रो यह कॉंस्टेंट यह बहार आ जाएंगे बचे का एल एल को इंटेग्रेट कर दोगे तो एल स्कॉर बाइट बन जाता है लिमिट डा रो ओमेगा स्कॉर लस्कॉर बाइट बाइट वर ल is the radius of that cylinder or pipe or whatever. So this is the pressure difference between the ends of the cylinder. I hope it makes sense बच्चो तो pressure difference के मैंने आपको 3-4 formula करा है अब आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए एक वर्बेन को फिर से लिख देता हूँ सबसे पहले डेल्टा P equal to आपने क्या लिखा that is rho g into h plus यह minus आप देख लोगे फिर आपने क्या लिखा डेल्टा P that is plus यह minus rho a into l acceleration के opposite पे बढ़ता है pressure ध्यानत नहीं और तीसरा आपने rotation का क्या लिखा delta P will be equal to rho omega square l square by 2 simple तो यह है variation of pressure due to height, due to gravity, due to acceleration and due to rotation आईए इसके उपर 2-3 question करके इस topic को खतम करते हैं